दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज मैं इस वीडियो में आपको बिल्कुल ही simple और आसान तरीके से salwar की cutting करना सिखाऊंगी, जो बिना कली की salwar होती है। इसे हम पाकिस्तानी salwar भी कह सकते हैं। इसकी कटिंग के लिए हमें कम से कम ढाई मीटर कपड़े की ज़रूरत होती है। इसके लिए हमें ढाई मीटर कपड़ा लेना पड़ेगा। इसके हमने सबसे पहले हमने इसको फोल्ड फोर फोल्ड कर लिया है और जो बंद वाली साइड है उसे अपनी साइड पर ही रखना है। इस बात का ध्यान रखना है कि ये वाली साइड ही अपनी ओर रखनी है। कटिंग करने के लिए सबसे पहले तो हमें salwar की लेंथ देखनी होती कितनी होती है। मान लीजिए हमारे पास salwar की लेंथ है थर्टी थर्टी सिक्स इंच, तो इसके लिए हमें सबसे पहले तो फाइव इंच एक्स्ट्रा रखने होते हैं। ये हमारी बेल्ट के लिए होते हैं फाइव इंच। इसके बाद हमारा जहाँ भी थर्टी सिक्स आता है वहाँ से हमें एक इंच एक्स्ट्रा लेना होता है। वो किसके लिए, जो हमारा सीन में जाना होता है, इसके लिए हमें एक इंच एक्स्ट्रा लिया। ध्यान से देख लीजिए, यहाँ से पाँच इंच बेल्ट के लिए छोड़कर यहाँ से टोटल कितना भी हमारा थर्टी सिक्स जहाँ भी आता है वहाँ से एक इंच एक्स्ट्रा लेकर हमें निशान लगा देना है। उसके बाद Simple salwar की cutting है तो उसके लिए हमें देख लेना होगा कि हमें अपना पोंचा कितना रखना होता है। हमें जितना भी पोंचा हमारे पास है साढ़े पाँच इंच पोंचा, तो उसके हमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना होता है। तो डेढ़ इंच एक्स्ट्रा पर हमने निशान लगा दिया है सात इंच पर। जितना भी पोंचा होगा उससे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेकर हमें निशान लगा देना है। उसके बाद हमें यहाँ से फिर पाँच इंच बाहर की ओर रखकर, जो कि हमारी बेल्ट के हैं, हमें पंद्रह इंच पर, जो हमारी आसन की सीन होती है, पंद्रह इंच पर निशान लगा देना है। ध्यान रखिए कि Simple salwar है इसलिए हमें इसे ज़्यादा नहीं लेना, इसे ज़्यादा ऊपर से इसकी बहुत कम चौड़ाई लेनी है। तो हमने ले ली इसकी एटीन एंड हाफ, इसकी चौड़ाई एटीन एंड हाफ रख ली है, क्योंकि ज़्यादा चुनटे वाली salwar नहीं बनाएंगे हम, बिल्कुल ही Simple salwar बनाएंगे। यहाँ पर निशान लगाने के बाद ये हमारा आसन का निशान हो गया। अब यहाँ से इंची टेप को रखकर यहाँ तक जो हमारे पहुंचे का निशान है यहाँ से हम मार्क कर देंगे। ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, ये होगी हमारी Pakistani salwar. अब हम इसकी कटिंग कर देंगे।
Salwar की कटिंग होगी। अब हमें बेल्ट की कटिंग करनी होगी। हमें इस एक्स्ट्रा को जो बेकार है उसे काट देना होगा। अब हम देखना होगा हमारी बेल्ट हमने कितनी ली है, पाँच इंच पाँच इंच एक्स्ट्रा छोड़ी है ना हमने बेल्ट, तो उसके लिए हमें यहाँ पर कितनी लेनी होगी, सेवन एंड हाफ इंच। दो इंच हमारा फोल्ड हो जाएगा और आधा इंच हमारी Salwar के साथ अटैच हो जाएगा, जो सीन में चला जाएगा कपड़ा, इसलिए साढ़े सात पर निशान लगाना है ऐसे। अब बता दूं कि अपने बेल्ट की चौड़ाई कितनी लेती है, जितनी भी हमारी हिप होती है ना उससे हमें चार इंच प्लस करके बेल्ट की चौड़ाई रखनी होती है। मान लीजिए हमारी हिप है सिक्सटीन, तो हमें ट्वेंटी इंच की बेल्ट तैयार करनी होती है, जो कि तैयार होकर नाइनटीन इंच की हो जाती है। अब हम इसकी भी कटिंग कर लेंगे। कटिंग हो जाएगी। तो ये देखो दोस्तों, ये होगी हमारी Simple salwar की कटिंग, जिसे हम Pakistani salwar भी बोलते हैं और बिना कली की Salwar भी बोलते हैं।
इसकी स्टिचिंग के लिए मैं दूसरी वीडियो अपलोड करूंगी और किस ऐसी इसकी स्टिचिंग कैसे करते हैं वो भी मैं बताऊंगी। धन्यवाद।